जब सबकी सुरक्षा के लिए नियुक्त रक्षक ही अपना इमान बेचकर कानून का माख्षक की भूमी का निभाने लगें तो फिर कानून का राज कायम होने की बात करना बेमानी हुई होगा और मजलूमों को नियाय मिलपाना असंभव हो जाता है ऐसा ही एक मामला थाना तिकुनिया में देखने को मिला है जहां पर ग्राम प्रधान जो उक्त मुकदमा अपराद संख्या में नामज़द आरोपी है उनकी ताल पर तिकुनिया थाना प्रभारी वा विवेचक थिरकते दिखाई पड़ रहे हैं घटना के एक माम बाद भी पुलिस आरोपियों को गिरफतार करने की बजाए उनकी गाड़ी में बैठकर नेपाल के शीशा पानी में सैर सपाटा करते दिखाई दे रहे हैं बताते चलें कि थाना तिकुनिया चेत्र के ग्राम गोवर्धन मदद की थी दिनाथ 12 दिसंबर 2019 को रात लगवग साड़े 9 बजे की रात थी पीडिता ने अपनी तहरीर में किशोरी पुत्र जियालाल संतोष दिनेश अशोष पुत्र गण प्रभु बलिराम पतनी का नाम गोकर्ण जगबीप सिंग पुत्र कुलवन सिंग निवासी गण गोवर्धन पुर्वा मजरा गुलरिया पत्थर शाह थाना तिकुनिया खीरी के विरोध मुकद्मा अपरात संख्या 189 धारा 147 427 436 IPC दर्ज कराया था आज मुकद्मा दर्ज हुए एक माह से ज्यादा का समय गुजर जाने के बाद भी नामजदारोपियों को गिरफतार क बजाए उनकी गाड़ी में बैठकर नैपाल में सेर कर रहे हैं आपको नाम क्या है कहा रहती है क्या मामला है किसने हैं जग्गा यह कौन है यह क्या है परधान किसोवी संतोस तो तो थाने गई थी आप हम गयर हम थाने क्या हुआ एक दीन तो हम बैठी रहन दीन नुभर तो नाय लिखीन नाय पूरत फिर भुषब रहे हम एक दीन हमरे घर फाली गए हैं तो उन गए हम यह चलोगा साहिब और कोई हम रहे ठवनाई पकड़े गए वह लोगीने हुआ नाय पकड़े गए हैं अब हमका धंकी देती ही हमेर किसको लेका चले गए थे मतलब अपनी पार्टी कहां लेका है बाहर चले गए फूमें हम बई ठीर हैं फिर पांच बजी गे पांच बजे आये हैं तब लिखी में हैं तो फिर उके भाग